हेलो डियर स्टुडेंट कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे आपकी फैमिली में भी सब लोग अच्छे होंगे आज का वीडियो थोड़ा सा इंपोर्टेंट होने वाला है सी यू इटी एस्परेंट्स के लिए जिन स्टूडेंट ने B-Farm में एडमिशन लेने के लिए CUE-T का एकजाम दिया है काउंसलिंग में पाटिसिपेट किया है लेकिन काउंसलिंग में पाटिसिपेट करने के बाद भी वो कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं everything आज इसके इस वीडियो में डिसकस करेंगे सारी चीजों के बारे में सबसे पहले तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल SB Pharmacy पे बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का मैं साक्षी राजपूत और आज डिसकस करेंगे एक important topic के बारे में काफी सारे इसमें points कवर करेंगे सबसे पहले तो जिन student ने counseling में participate किया है वो participate करने के बाद जब वो college पहुंसते हैं तो वहाँ पर जाने के उसे तो फ्रीज कर देता है college को अगर उसे suitable नहीं लगता है तो वहाँ पर college को float कर देता है अब इस condition में student के साथ क्या हो रहा है अगर वो freeze करता है ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं है महाँ पर university जो है वो से चार्ज भी ले ले लेती है फिर उसके बाद जो refund का procedure है वो refund का procedure का क्या हो रहा है क्या refund उसका हो रहा है अगर वो freeze कर देता है और बाद में in case अगर उसका admission नहीं हो पा रहा है तो उसे इमहाँ पर जो refund है वो refund policy है या नहीं है ज्यादा तर ईशू आ रहा है बच्चों के साथ refund policy को लेके कि मैम refund नहीं हो रहा है college वाले नहीं मना कर दिया है कि refund नहीं होगा है ना तो ऐसे case में बच्चा क्या करें क्योंकि अब एक बात बताईए एक case तो मुझे बहुत अजीब लगा एक case मुझे कैसे अजीब लगा भाई बच्चा college में पहुचता है college counseling के राउंड हो गया है उसका उसने seat भी अपनी freeze कर ली है और उसके बाद उसने payment भी कर दिया 20,000 का जैसी वह बच्चा college में पहुचता है तो college में पहुचने के बाद college वाले बोलते है कि student के अगर नाम की बात करू राम जी उस बच्चे का नाम है कि 10th की mark sheet में J E है और 12th की mark sheet म जे आई है तो इस case में आपके document verify नहीं होंगे अब आप एक बात बताईए जब counseling चल रही थी counseling में document upload होते सबसे पहले फिर उसके बाद एक दिन बाद document verify होके आपको मिलते हैं कि document verify हो गए वो काम कौन कर रहा है यूनिवस्टी कर रही है ठीक है EKTV University की अगर मैं बात करू तो वो document verify करके दे रही है ना सारी चीजे वो देख रही है सोच रही है समझ रही है अगर उसे कुछ गड़बर लगती तो वो आपको पहले inform कर देती कि भाई ये verify नहीं हो पाएंगे ठीक है लेकिन इस case में क्या हो रहा है उसने verify कर दिया document verify भी कर दिया हमने counseling attend भी कर ली करने क के बाद मैं जब first round में ही बच्चे को college भी अलोट हो गया उसने fees भी भर दी अब जब physical reporting का टाइम आता है physical reporting से पहले ही withdrawal का option है सिर्फ physical reporting से पहले ही अगर साथ तारी की बात करो तो उस दिन क्या है withdrawal का option है 9 तारी की अगर मैं बात करो तो physical reporting थी starting के तीन round के लिए अब जब बच्चा नो तारी को college मोहता है को तो college वाले बोल देते हैं कि ये आपके document जो है verify नहीं होंगे या तो आप इसमें संसोधन करा लीजिए otherwise आपको seat नहीं मिलेगी संसोधन का time जो दिया गया है बच्चे को एक हफते का दिया गया है अब आप एक बात बताईए जब बच्चा college जाएगा school भी जाएगा वो अपने school जाके बोलेगा कि ये संसोधन करा दीजे तो इस school वाले एक हफते में कैसे कराएंगे possible ही नहीं है नहीं हो पाएगा इस school की भी इसमें कोई गलती नहीं है school ने बोला है कि कम से कम हमें एक महीने का time चाहिए 20 से 25 दिन का time कम से कम चाहिए संसोधन के लिए तब आपकी mark sheet सही बनके आएगी दूसरी चीज कोलिज वाले ये भी बोल रहे हैं कि आप अपनी original mark sheet लेके नहीं जा सकते हो अगर आप original mark sheet लेके जाओगे तो आप यहाँ पे हमें एफटेबिट लिखके देके जाओगे जिसमें लिखा होगा जिसमें mention होगा कि मैं एक हपते बाद आपको mark sheet लाके दे मुझे ये seat नहीं मिलेगी मेरा admission cancel हो जाएगा बच्ची के सामने बहुत सारी problems create हो गई ठीक है अब इस्टूरेंट क्या करें बच्चा क्या करें कोलिज वाले सुनते नहीं है 12th pass out करके अभी बच्चा गया है local का है जादा बहस भी नहीं कर पाता है कोलिज में और दूसी च document verify नहीं होते हैं तो आपकी तो एक साल की fees खराब होगी लेकिन हमारी जो fees है वो तो हमारी तो तीन साल की खराब हो जाएगी बाकी ही बाकी तीन साल हमें ऐसे ही रहना पड़ेगा हमारे seat खराब चली जाएगी college का ये भी बोलना है तो जो college है भाई college क्या बच्चे के future के ब बहुत दूर college मिल गया है और बहुत दूर college मिलने के बाद जब वो अपनी fees अगर refund मांग रहे हैं तो भी नहीं मिल रहा है क्यों नहीं मिल रहा है उसी के कारण की भई अब time चल गया withdraw नहीं कर सकते हैं वो तो website पे भी mention है लेकिन इस case में क्या होगा जब बच्चा document भी verify है उसकी क्या गलती है उसने तो verify पहले भी करवाए हैं वहाँ हो गया college में जाता है विड्रो का option पहले है लेकिन उसे विड्रो करवाना ही नहीं था अब वो जब जाता है महाँ पे physical reporting के time तब आप उसे बोल देते हो आपके document verify नहीं होगे अगर document verify नहीं होगे तो आप उसके 20 2000 रिटन कीजिए क्योंकि इसमें तो उसकी कोई भी गलती नहीं है student की कोई भी किसी भी परकार की इस चीज में गलती नहीं है तो बच्चे का पैसा वापिस किया जाए ठीक है यह मैं अनुरोध करती हूं सबी colleges से सब से university से CUET से EKTU से सब से मेरा अनुरोध है कि बच्चे के साथ ऐसा ना हो अभी उसके करियर की शुरुवात और अभी वो इतना डी मोटीवेट हो जाएगा अभी वो इतना परेशान हो जाएगा पैरेंट्स का प्रेसर आएगा कि हम तो तेरे कहने से 20,000 रुपे भर दिये थे 20,000 रुपे एक मिडल क्लास फैमली के लिए बहुत बच्चे का एड्मीशन ही हो पा रहा है और एड्मीशन नहीं हो पा रहा है और उपर से वो पैसे भी चले गए अगर वो कहीं और भी एड्मीशन लेने की सोचे अभी टाइम ही नहीं बचा है कहीं भी डारेक्ट भी एड्मीशन नहीं हो पाएंगे अब जो होगा के साथ ना हो दूसरी चीज आता है FW सीट वाला कि जिससे अगर ट्यूशन फी वेवर T FW सीट मिली है उन स्टुडेंट के साथ भी ऐसा ना हो आप लोगों की 63,400 रुपे की साथ और ही प्राइब के साथ जिस साथ गलत हो रहा है तो आप लोगों को आवेर रहेना है बिटा और अपने हग के लिए बोलने में जहां आप सई हो बोलने में भी चाना नहीं है जहां आपके साथ आपको लगता है गलत हो रहा है तुर में हिच किचाना नहीं चाहिए वर anti-career का TL कर में सवाल है लाब उ ठीक है तो आई होग बहुत सारी चीजे आज के इस वीडियो में बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर हुए होंगे अगर आपको कोई और डाउट है इससे रिलेटेड तो कमेंट सेक्षन में कमेंट करें उसके रिगार्डिंग में वीडियो जरूर बनाऊंगी बाकी दो महीने आप कोलेजिस की सारे कोलेजिस की भी नहीं गलती बताती हूं लेकिन हां ऐसा बच्चों के साथ नहीं करना चाहिए हार्ट होता है ठीक है जब मुझे इतना बुरा लगता है बच्चों की बात सुनके तो उनके पैरेंट्स को कैसा लगता होगा खुद बच्चे को कैसा लगता ह यह सोचिया तो मैं वही बोलना चाती हूं कि एप्लिकेशन पर डेली लाइब क्लासिस हो रही है आपके पूरा स्लेबर कराया जा रहा है एक्जाम की पूरी तयारी कराया जाएगी आपको आज के लिए नहीं चार साल बाद के लिए भी हम तयार करेंगे तो जाके एक बार वि कितन कर रही हूं मेरी पूरी टीम बहुत कोशिश कर रही है तो प्लीज बस अब जरूरत है आप लोगों के साथ कि आप लोगों के सपोर्ट की छे सो बच्चे जो की मेरे लिए बहुत बड़ा मतलब क्वांटिटी है स्टूडेंट्स की 600 स्टूडेंट्स मेरे यहां पर ५ि जूसी की बात है और साती साथ अभी चिल्डर्ण्ज जैसल लेगा कोई भी फिजी टेलिवरी वाला कोर्स लेता है जैसे जिसमें की घर हमारे तरफ से कुछ जाए जो भी स्टूडेंट को रिदेगा जब आपका पार्सल आपके घर पे पोचेगा तो उस पार्सल के अंदर आपके लिए निकलेगा एक special coupon वो coupon 100 रुपे से लेके 3,000 तक का हो सकता है तो आपके लिए बहुत beneficial होने वाला और इस बार का जो offer है इस बार का जो ये मैंने निकाला है आप लोगों के लिए एक surprising gift एक तरह ही होगा कि भाई आपके घर पे जो जाएगा पार्सल हमारी साइट से उसमें 100 रुपे से लेके 3,000 तक का कोई भी voucher निकल सकता है कोई भी coupon निकल सकता है मतलब आपको 3,000 तक का भी फाइदा हो सकता है क्योंकि बहुत बड़ा दिन है सारे त्योहारों से बड़ा दिन है क्योंकि ये हमारे student का दिन ह तो आप लोग जाएए विजिट कीजिए BSP Pharmacy App जितना जादा सजादा quantity में हो सके courses में join कीजिए ये जो coupons है ये limited है 200 only coupons available है जैसे मेरा ये वीडियो पब्लीक होगा ये coupon जो भी student parcel मतलब मंगवाएगा अपने घर चाहे वो आप 200 वाला course लो आप 1500 वाला course लो या फिर आप 24 सुन्यान में वाला third semester का course लो जो भी course आप लेते हो जिसमें की घर पे notes जाए ऐसा आपको कोई course लेना है जिसमें घर पे notes जाए तो उस course के अंदर आपको अपने parcel के अंदर देखने को मिलेगा ये coupon ये surprising coupon जहां से सुनना में क्या बोल रही हूँ घर पे जब पहुंच जाए इसे ही उनके पास पहुंच जाएगा पार्सल तो मैं वो वीडियो भी आपके साथ जरूर शेयर करूंगी जरूर रिवील करूंगी 40 नवेंबर से पहले ही ओके डियर स्टुडेंट मिलेंगे दर नेक्स इंफॉर्मेटिक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद नम बास जिस्कार